नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत किसी भी लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा यदि आवेदन लेने से इनकार कर दिया जाता है या आवेदन को वापस कर दिया जाता है तो इसकी शिकायत आप राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयोग में सूचना आयुक्त के समक्ष शिकायत वाद दर्ज की जाती है, जिसमें सुनवाई में अपना पक्ष रखने हेतु किस प्रकार अपना प्रतिवेदन लें लिखेंगे, अपना आपत्ति किस प्रकार दर्ज कराएंगे, इसके बारे में आप जानकारी प्राप्त करेंगे। जो नए हैं, जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी हर rti से संबंधित जानकारी के लिए आपके पास शीघ्र नोटिफिकेशन मिले तथा इसे इतना शेयर करें जिससे हर आवेदक, हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए, मैंने एक पंचायत सेवक को एक आवेदन प्रपत्र को प्रेषित किया था, जिसमें उन्होंने आवेदन को रिसीव नहीं किया। फिर मैंने दोबारा उन्हें आवेदन प्रेषित की थी, उस आवेदन को भी उन्होंने लौटा दिया था। इस संबंध में मैंने एक राज्य सूचना आयोग के समक्ष एक शिकायत वाद दायर किया था, जिसमें मेरी सुनवाई होने वाली है। उसी सुनवाई में अपना पक्ष रखते हुए मैंने यह प्रतिवेदन तैयार किया है। इसे आप लोग अवश्य देखेंगे। तो चलिए किस प्रकार लिखेंगे, बिना स्किप किए हुए अवश्य देखें। सत्यमेव जयते। सेवा में श्रीमान राज्य सूचना आयोग, सूचना भवन, पटना 15। विषय वाद संख्या C two nine seven oblique two thousand twenty one के दिनांक बारह नौ दो हज़ार बाईस को दस बज के तीस मिनट पूर्वाह्न की सुनवाई में आपत्ति दर्ज करते हुए अपना पक्ष रखने के संबंध में प्रवीण कुमार शर्मा शिकायतकर्ता मैं खुद हूँ, बनाम तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी सह पंचायत सेवक सुरेश रजक थे उस समय, पंचायत सेवक, पंचायत रायपुर, प्रखंड नारायणपुर, भागलपुर। महाशय, मैं प्रवीण कुमार शर्मा सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि पहला, मैंने प्रपत्र क द्वारा दो बार रजिस्टर डाक से उपरोक्त लोक सूचना पदाधिकारी को आवेदन प्रेषित किया था, लेकिन दोनों बार तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी सह पंचायत सेवक सुरेश रजक द्वारा आवेदन वापस कर दिया गया। दूसरा, मैंने लोक सूचना पदाधिकारी के मोबाइल नंबर इतना पर भी संपर्क किया, लेकिन उन्होंने आवेदन नहीं लिया। तीसरा, जानबूझकर आवेदन नहीं लेने के कारण दोषी लोक सूचना पदाधिकारी पर सूचना अधिकार अधिनियम की धारा बीस एक व बीस दो के तहत कार्रवाई कर मुझे हुई आर्थिक व मानसिक क्षति के लिए धारा उन्नीस आठ बी के तहत मुआवजा भी दिलाने की कृपा की जाए। तो यदि जानबूझकर लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा सूचना नहीं दी जाती है तो धारा बीस एक के तहत उसे पच्चीस हज़ार रुपये तक का आर्थिक दंड लगाया जाता है और बीस दो के तहत विभागीय कार्रवाई की अनुशंसा की जाती है, जिस पर लोक सूचना पदाधिकारी के विरुद्ध विभागीय कार्रवाई की जा सकती है। चौथा दिनांक बाईस छः बाईस को भी मैंने अपना पक्ष रखते हुए अपना प्रतिवेदन आयोग में दिया था। इसके पहले तिथि को भी मैंने अपना प्रतिवेदन आयोग में जमा करवा दिया था, उसकी भी जानकारी मैं इसमें दे रहा हूँ। अतः श्रीमान से करवत प्रार्थना है कि दोषी पर कार्रवाई करते हुए न्याय दिलाने की कृपा की जाए। अपना हस्ताक्षर कर देंगे, अपना मोबाइल नंबर दे देंगे और अपना डेट अवश्य लिख देंगे। इस प्रकार आप लोग शिकायत बात पर किसी भी तरह का शिकायत बात धारा 18 के तहत किया गया हो तो आप लोग इसी तरह पॉइंट टू पॉइंट suchna aayog में अपना आपत्ति आवेदन, अपना पक्ष, अपना प्रतिवेदन लिख सकते हैं। जय हिंद।